ये लड़की पानी के अंदर फस चुकी थी और जान लेवा शाक उसी के पीछे आ रही थी फिर लड़की जैसे तैसे करके पानी के उपर आने की कोशिश कर रही थी और हम देख पाते हैं कि लड़की को बहुत ज्यादा चोट लगी थी। जिस वज़े से वो जंजीर तूट जाती है और वो तेजी से पानी के अंदर जाने लगी और लर्की भी जंजीर को पकड़ते हुए तेजी से पानी के अंदर चले जाती है अब शार्क उस लर्की के पीछे पढ़ गई थी और तेजी से उसे खाने के लिए आ रही थी और ऐसा लग रहा था कि लर्की मर जाएगी तब अचानक से लर्की वहां से हज जाती है और शाक नीचे पड़े हुए लोहे के रौज से तकराती है जिस वज़े से शाक की मृत्यू हो जाती है और आखिरकार लर्की की जान बच गई